C-I-E-T-N-C-E-R-T द्वारा प्रस्तुत है मुझे आप अपना संगीत मधुर समीर से ग्रहन करने दे और इसे आपको ही समर्पित करने दे स्रोत पश्चिम बंगाल के उत्तरी भागों का लेपचा लोग संगीत इस ग्रह पर हम सुक्ष्म जीवानूओं और बैक्टीरिया जोग से लेकर वटवरिक्ष, हाथी और ब्लू वेल तक करोडों दूसरे जीवधारियों के साथ रहते हैं ये पूरा आवासियस्थल जिस पर हम रहते हैं अत्यधिक जैव विवित्ताओं से भरा हुआ है मानव और दूसरे जीवधारी एक जटिल पारिस्थिती की तंत्र का निर्मान करते हैं जिसका हम मात्र एक हिस्सा हैं और अपने अस्तित्व के लिए इसके विभिन तत्वों पर निर्भर करते हैं उधारन तया वायू जिसमें हम सांस लेते हैं जल जिसे हम पीते हैं और म्रदा जो अनाज पैदा करती है जिसके बिना हम जीवित नहीं रह सकते पौधे, पशू और सोक्ष्म जीवी इनका पुनस रजन करते हैं वन पारिस्तिती की तंत्र में महत्वपूर्ण भूमी का निभाते हैं क्यूंकि ये प्राथमिक उत्पाद हैं जिन पर दूसरे सभी जीव निर्भर करते हैं वन्य जीवन और क्रिशी फसल उपजातियों में अत्यधिक जैव विवित्ताएं पाई जाती हैं ये आकार और कार्य में विभिन्न हैं परन्तु अंतर निर्भरताओं के जटिल जाल द्वारा एक तंत्र में गुथी हुई हैं भारत में वनस्पती जात और प्राणी जात यदि आप अपने आसपास नजर दोडाते हैं तो आप पाएंगे कि कुछ ऐसे प्राणी और पौधे हैं जो आपके क्षेत्र में ही पाए जाते हैं वास्तव में भारत जैव विवित्ता के संदर्भ में विश्व के सबसे समरिध देशों में से एक है यहां विश्व की सारी जैव उपजातियों की आठ प्रतिशत संख्या लगभग सोला लाग पाई जाती है यह अभी खोजी जाने वाली उपजातियों से दो या तीन गुणा हैं आप पहले ही भारत में पाए जाने वाले वनों और वन्यजीव संसाधनों के शेत्रफल और किस्मों के बारे में जान चुके हैं आपने सोचा होगा कि इन संसाधनों का आपके दैनिक जीवन में क्या महत्व है ये विविद वनस्पती जात और प्रानी जात हमारे हर रोज के जीवन में इतने गुथे हुए हैं कि हम इसकी कद्र नहीं करते परन्तु पर्यावरण के प्रती हमारी असमवेदना के कारण पिछले कुछ समय से इन संसाधनों पर भारी दबाव बढ़ा है क्या आप जानते हैं? क्या आप जानते हैं कि हमारे देश में लगभग 81,000 वन्य जीवन उपजातियां और लगभग 47,000 वनस्पती उपजातियां पाई जाती हैं वनस्पती उपजातियों में लगभग 15,000 उपजातियां भारती अमूल की हैं यानी स्थानिय हैं क्रिया कला अपने क्षेतर में मानव और प्रकृती के समन्वई संबंदों पर प्रचलित कहानियों के बारे में पता लगाएं कुछ अनुमान ये कहते हैं कि भारत में 10 प्रतिशत वन्य वनस पतीजात और 20 प्रतिशत स्तंधारियों को लुप्त होने का खत्रा है इन में से कई उपजातियां तो नाजुक अवस्था में हैं और लुप्थ होने के कगार पर हैं इन में चीता, गुलाबी सिर्वाली बतख, पहाडी कोयल, जंगली चित्तिदार उल्लू और मधुका इंसिगिनिस, महुआ की एक जंगली किस्म और हुब्रडिया हैप्टा निूरॉन घास की एक प्रजाति जैसे पौधे शामिल हैं वास्तव में कोई भी नहीं बता सकता कि अब तक कितनी प्रजातियां लुप्थ हो चुकी हैं आज हमारा ध्यान अधिक बड़े और दिखाई देने वाले प्राणियों और पौधों के लुप्थ होने पर अधिक केंद्रित है क्या आप जानते हैं कि भारत में बड़े प्राणियों में से स्तंधारियों की 89 जातियां पक्षियों की 44 जातियां, सरीस्रिपों की 15 जातियां और जलस्थल चरों की 3 जातियां लुप्थ होने का खत्रा बना हुआ है लगभग 1500 पादब जातियां के भी लुप्थ होने का खत्रा है फूलदार वनस्पती और रीडधारी प्राणियों के लुप्थ होने की दर लुप्थ होने की प्राकरतिक दर से 50 से 100 गुणा ज्यादा है प्रिश्ट संख्या सत्र लुप्थ होते वन भारत में जिस पैमाने पर वन कटाई हो रही है वह विचलित कर देने वाली बात है देश में वन आवरण के अंतरगत अनुमानित 6,37,293 वर किलोमीटर शेत्रफल है ये देश के कुल भोगलिक शेत्रफल का 19.39 प्रतिशत हिस्सा है सघन वन 11.48 प्रतिशत खुला वन 7.76 प्रतिशत और मेंग्रोव 0.1 प्रतिशत है स्टेट ओफ फॉरेस्ट रिपोर्ट 1999 के अनुसार वर्ष 1997 से सघन वनों के क्षेत्र में 10,098 वर किलोमीटर की व्रधी हुई है परंतु वन क्षेत्र में ये व्रधी विभिन संगठनों द्वारा व्रक्षा रोपन से हुई है ये रिपोर्ट प्राकृतिक वनों और व्रक्षा रोपन यानि की क्रित्रिम वन में अंतर नहीं करती इसलिए इस रिपोर्ट के आधार पर प्राकृतिक वनों के वास्तविक रास का ठीक तरह से अनुमान नहीं लगाया जा सकता आओ, हम विभिन प्रकार के पौधे और प्रानियों की जातियों के बारे में पता लगाएं अंतर राश्ट्रिय प्राकृतिक संदक्षन और प्राकृतिक संसाधन संदक्षन संग, IUCN के अनुसार इनको इन शेनियों में विभाजित किया जा सकता है सामान्य जातियां ये वे जातियां हैं जिनकी संख्या जीवित रहने के लिए सामान्य मानी जाती हैं जैसे पशु, साल, चीर और कृंतक यानी रोडेंट्स इत्यादी संकटग्रिस्त जातियां ये वे जातियां हैं जिनके लुप्त होने का खत्रा है जिन विशम परिस्तितियों के कारण इनकी संख्या कम हुई है यदि वे जारी रहती हैं तो इन जातियों का जीवित रहना कठिन है काला हिरन, मगरमच, भारतिय जंगली गधा, गैंडा, शेर, पूँचवाला बंदर, संगाई यानि कि मनिपूरी हिरन, इत्यादी इस प्रकार की जातियों के उधारन है सुभेद्य जातियां, ये वे जातियां हैं जिनकी संख्या घट रही है यदि इनकी संख्या पर विप्रीत प्रभाव डालने वाली परिस्तितियां नहीं बदली जाती और इनकी संख्या घटी रहती है तो ये संकट ग्रस्त जातियों की श्रेणी में शामिल हो जाएंगी नीली भेड, एशियाई हाथी, गंगा नदी की डॉल्फिन इत्यादी इस प्रकार की जातियों के उधारण है दुरलब जातियां इन जातियों की संख्या बहुत कम या सुभेद्य हैं और यदि इनको प्रभावित करने वाली विशम परिस्तियां नहीं परिवर्तित होती तो ये संकट ग्रस्त जातियों की श्रेणी में आ सकती है स्थानिक जातियां प्राकर्तिक या भौगलिक सीमाओं से अलग विशेश शेत्रों में पाए जाने वाली जातियां अंडमानी टील, निकोबारी कबूतर, अंडमानी जंगली सुवर और अरुनाचल के मिथुन इन जातियों के उधारण है लुप्त जातियां ये वे जातियां हैं जो इनके रहने के आवासों में खोच करने पर अनुपस्तित पाई गई हैं ये उपजातियां स्थानी अक्षेत्र, प्रदेश, देश, महाद्वीब या पूरी पृत्वी से ही लुप्त हो गई हैं ऐसी उपजातियों में एशियाई चीता और गुलाबी सिर्वाली बतक शामिल हैं। प्रिष्ट संख्या 18 इसमें चित्र संख्या 2.2 में कुछ लुप्त, दुरलब और संकतग्रस्त जातियां बताई गई हैं। इनमें साइकेस बिडोमी डायर जो कि पूरवी घाट पर पाय जाने वाला एक दुरलब साइकेड है दिखाया गया है। संकतग्रस्त निकोबारी मेगापोर्ड करनाटक में पाय जाने वाले हेटरोमिट्रिस कानरेसिस को दिखाया गया है। पश्चिमी घाट के दक्षिनी भाग में पाए जाने वाला ओकलेंडरा ट्रॉथन कोरिया गेंबल पोएसी जिसका उप्योग चटाई और टोकरी बनाने में किया जाता है और इसके अलावा एम्बलिका राइबीज यानि कच्चे फनों वाली संकट ग्रस्त ओशदी अलता दि चीता बिल्लीव परिवार का एक अजूबा और विशिष्ट सदस्य है जो 112 किलोमीटर प्रतिघंटा की गती से दौड सकता है लोगों को आन्त और पर भ्रम रहता है कि चीता एक तेंद्वा होता है चीते की विशेश पहचान उसकी आँख के कोने से मू तक नाख के दोनों और फैली आंसूओं के लकीरनुमा निशान है बीसवी शताबदी से पहले चीते अफरिका और एशिया में दूर दूर तक फैले हुए थे परन्तु इसके आवासियक शेत्र और शिकार की उपलब्दता कम होने से ये लगभग लुप्थ हो चुके हैं भारत में तो ये जात का ऐसा भयानक हास हुआ है यदि आप चारों और नजर दोड़ाएंगे तो आप पाएंगे कि किस प्रकार हमने प्रकृति को संसाधनों में परिवर्तित कर दिया है हमें लकडी, छाल, पत्ते, रबर, दवाईयां, भोजन, इंधन, चारा, खाद, इत्यादी प्रत्यक्ष और परोग्ष रूप से वनों और वन्य जीवन से प्राप्थ होता है इसलिए हम ही हैं जिन्होंने वन और वन्य जीवन को नुकसान पहुँचाया है भारत में वनों का सबसे बड़ा नुकसान उपनिवेश काल में रेल लाइन, कृषी, व्यवसाय, वानिज, वानिकी और खनन क्रियाओं में व्रधी से हुआ है स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भी वन संसाधनों के सिकुडने से कृषी का फैलाव महत्वपूर्ण कारकों में से एक रहा है भारत में वन सर्वेक्षन के अनुसार 1951 और 1980 के बीच लगभग 26,200 वर किलोमीटर वनक्षेत्र कृष जनजातिय क्षेत्रों में विशेशकर, पूर्वोत्तर और मध्य भारत में स्थानांतरी यानि की जूम खेती अथवा स्लैश और बर्ण खेती के चलते वनों की कटाई या निमनीकरण हुआ है क्या उपनिवेशी वन नीती को दोशी माना जाए? हमारे कुछ पर्यावरन विशेशग्यों के अनुसार भारत के कई क्षेत्रों में समवर्धन व्रिक्षा रोपन, अर्थात वानिजी की दृष्टी से कुछ या एकल व्रिक्ष जातियों के बड़े पैमाने पर रोपन कर पेड़ों की दूसरी जातियां खत्म हो गई हैं। उधारन के तौर पर सागवान के एकल रोपन से दक्षन भारत में अन्य प्राकृतिक वन बर्बाद हो गए। और हिमाले में चीड पाइन के रोपन से हिमाले अन ओक और रोडोडेंडरॉन वनों का नुकसान हुआ है। अधिक वन क्षेत्रों को साफ करना पड़ा है। ये प्रक्रिया अब भी जारी है। मध्य प्रदेश में चार लाक हेक्टियर से अधिक वन क्षेत्र नर्मदा सागर परियोजना के पूर्ण हो जाने से जल मगन हो जाएगा। वनों की बर्बादी में खनन ने भी पहुँचाया है। और कई जातियों जिसमें भारतिय हाथी भी शामिल है कि आवा गमन मार्ग को बाधित किया है। बहुत से वन अधिकारी और परियावरण विद ये मानते हैं कि वन संसाधनों की बर्बादी में पशुचारन और इंधन के लिए लकड़ी कटाई मुख्य भूमी का निभाते हैं। यदि पी इसमें कुछ सचाई हो सकती है। परंतु चारे और इंधन हेतु लकड़ी की आवश्यकता पूर्ती मुख्यता पेड़ों की टहनिया काट कर की जाती है। ना कि पूरा पेड़ काट कर। वन पारिस्तिती की तंत्र देश के मूल्यवान वन पदार्थों, खनीजों और अन्य संसाधनों के संचय कोश हैं। जो तेजी से विक्सित होती ओध्योगिक शहरी अर्थ्विवस्ता की मांग की पूर्ती के लिए बहुत महतोपूर्ण है। ये आरक्षित शेत्र अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग माइने रख दूसरी में आदिवासी यूवतियां बांस की पौद लगाते हुए दिखाई गई हैं। दूसरे चित्र में छोटे-छोटे जंगली उत्पादों को बेचती आदिवासी महिलाएं दिखाई गई हैं। पेड़ की च्छाल, पत्तियों, टहनियों और जड़ों से टकसोल नामक रसायन निकाला जाता है तथा इसे कुछ कैंसर रोगों के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है। इससे बनाई गई दवाई विश्रु में सबसे अधिक भिकने वाली कैंसर औशधी है। इसके अत्यधिक निसकाशन से इस वनस्पती जाती को खत्रा पैदा हो गया है। पिछले एक दशक में हिमाचल प्रदेश और अरुनाचल प्रदेश में विभिननक शेत्रों में यव के हजारों पेड सूख गए हैं। प्रिष्च संख्या 20. भारत में जैव विवित्ता को कम करने वाले कारकों में वन्य जीव के आवास का विनाश, जंगली जानवरों को मारना वा आखेटन, पर्यावरण विनाश के अन्य मुख्य कारकों में संसाधनों का असमान बटवारा व उनका असमान उपभोग और प विकास शील देशों में पर्यावरण विनाश का मुख्य दोशी अत्यधिक जनसंख्या को माना जाता है। यद्यपी एक अमेरिकी नागरिक का ओसत संसाधन उब्भोग, एक सोमाली नागरिक के ओसत उब्भोग से 40 गुणा ज्यादा है। इसी प्रकार शायद भारत के 5 प्रतिशत धनी लोग, 25 प्रतिशत गरीब लोगों की तुलना में अपने संसाधन उब्भोग द्वारा पर्यावरण को अधिक नुकसान पहुचाते हैं। तथा इन 5 प्रतिशत लोगों की पर्यावरण रख रखाव में भी कोई जिम्मेदारी नहीं है। तथा वानिज्जी की दृष्टी से कीमती पेड़ पौधों की कटाई के कारण हजारों वनस्पती और वन्य जीव जातियां लुप्थ होने के कगार पर पहुच गई है। क्रिया कलाप क्या आपने अपने आसपास ऐसी गतिविधियां देखी हैं जिससे जैव विवित्ता कम होती है। इस पर एक टिपणी लिखें और इन गतिविधियों को कम करने के उपाय सुझाएं। वनो और वन्य जीवन का विनाश मात्र जीव विज्ञान का विशय ही नहीं है। जैव संसाधनों का विनाश सांस्कृतिक विवित्ता के विनाश से जुड़ा हुआ है। जैव विनाश के कारण कई मूल जातियां और वनों पर आधारित समुदाए निर्धन होते जा रहे हैं और आर्थिक रूप से हाशिये पर पहुँच गए हैं। ये समुदाए खाने पीने, औश्रधी, संस्कृती और आध्यात्म इत्यादी के लिए वनों और वन्य जीवों पर निर्भर हैं। गरीब वर्ग में महिलाएं पुरुषों की तुलना में अधिक प्रभावित हैं। कई समाजों में खाना, चारा, जल और अन्य आवश्यक्ता की वस्तूओं को एकटा करने की मुख्य जिम्मेदारी महिलाओं की ही होती है। जैसे ही इन संसाधनों की कमी होती जा रही है, महिलाओं पर कारिभार बढ़ता जा रहा है। और कई बार तो उनको संसाधन एकटा करने के लिए 10 किलो मीटर से भी अधिक पैदल चलना पड़ता है। इससे उन्हें गंभीर स्वास्ते समस्याएं झेलनी पड़ती हैं। काम का समय बढ़ने के कारण घर और बच्चों की उपेक्षा होती है, जिसके गंभीर सामाजिक दुश परिणाम हो सकते हैं। वनकटाई के परोक्ष परिणाम जैसे सूखा और बाड़ भी घरीब तबके को सबसे अधिक प्रभावित करता है। इस स्तिती में गरीबी, पर्यावरन, निमनी करण का सीधा परिणाम होता है। भारती उपमहाद्वीप में वन और वन्य जीवन, मानव जीवन के लिए बहुत कल्यानकारी है। अतह ये आवश्यक है कि वन और वन्य जीवन के संरक्षन के लिए सही नीती अपनाई जाए। प्रिष्ट संख्या 21 भारत में वन और वन्य जीवन का संरक्षन। वन्य जीवन और वनों में तेज गती से हो रहे हास के कारण इनका संरक्षन बहुत आवश्यक हो गया है परन्तु हमें वनों और वन्य जीवन का संरक्षन करना आवश्यक क्यूं है? संरक्षन से पारिस्तिती की विवित्ता बनी रहती है तथा हमारे जीवन साध्य संसाधन जल, वायू और मृदा बने रहते हैं ये विभिन जातियों में बहतर जनन के लिए वनस्पती और पशुओं में जीन्स विवित्ता को भी संरक्षित करती है उधारन के तौर पर हम क्रिशी में अभी भी पारंपरिक फसलों पर निर्भर हैं जलिय जैव विवित्ता मोटे तौर पर मचली पालन बनाए रखने पर निर्भर है 1960 और 1970 के दशकों के दौरान पर्यावरन संरक्षकों ने राष्ट्रिय वन्य जीवन सुरक्षा कारिक्रम की पुर्जोर मांग की भारतिय वन्य जीवन यानि रक्षन अधिनियम 1972 में लागू किया गया जिसमें वन्य जीवों के आवास रक्षण के अनेक प्रावधान थे सारे भारत में रक्षित जातियों की सूची भी प्रकाशित की गई इस कारिक्रम के तहद बची हुई संकट ग्रस जातियों के बचाव पर शिकार प्रतिबंधन पर वन्य जीव आवासों का कानूनी रक्षन तथा जंगली जीवों के व्यापार पर रोक लगाने आदी पर प्रबल जोर दिया गया है चित्र संख्या 2.4 में दो चित्रों को दर्शाया गया है इसमें पहले चित्र में कान्जी रंगा राष्ट्रिय उद्यान में गैंडा और दूसरे चित्र में हिरन को दर्शाया गया है ततपश्यात केंद्रिय सरकार व कई राज्य सरकारों ने राश्ट्रिय उद्ध्यान और वन्य जीव पशु विहार स्थापित किये जिनके बारे में आप पहले ही सुन चुके हैं केंद्रिय सरकार ने कई परियोजनाओं की भी घोशना की जिनका उद्देश्य गंभीर खत्रे में पड़े कुछ विशेश वन प्राणियों को रक्षन प्रदान करना था इन प्राणियों में बाग, एक सींग वाला गैंडा, कश्मीरी हिरन अथवा हंगुल, तीन प्रकार के मगरमच, स्वच जल मगरमच, लवनिय जल मगरमच और घडियाल, एशियाई शेर और अन्य प्राणी शामिल हैं इसके अतिरिक्त कुछ समय पहले भारतिय हाथी, काला हिरन, चिंकारा, भारतिय गोडावन और हिम तेंद्वों आधी के शिकार और व्यापार पर संपूर्ण अथवा आंशिक प्रतिबंद लगा कर कानोनी रक्षन दिया है बाग परियोजना वन्य जीवन सनरचना में बाग यानि की टाइगर एक महत्वपूर्ण जंगली जाती है 1973 में अधिकारियों ने पाया कि देश में बीस्वी शताब्दी के आरंब में बागों की संख्या, अनुमानित संख्या 55,000 से घटकर मात्र 1827 रह गई है बागों को मार कर उनको व्यापार के लिए चोरी करना, आवासी अस्थलों का सिकुड़ना, भोजन के लिए आवश्यक जंगली उपचातियों की संख्या कम होना और जनसंख्या में व्रिधी बागों की घटी संख्या के मुख्य कारण है बागों की खाल का व्यापार और उनकी हड्डियों का एशियाई देशों में परमपरागत औशदियों में प्रयोग के कारण ये जाती विलुप्त होने के कगार पर पहुँच गई है चूँकि भारत और नेपाल दुनिया की दो तिहाई बागों को आवास उपलब्द करवाते हैं अतह ये देश ही शिकार, चोरी और गैर कानूनी व्यापार करने वालों के मुख्य निशाने पर हैं प्रोजेक्ट टाइगर विश्व की बहतरीन वन्यजीव पर्योजनाओं में से एक है और इसकी शुरुवात 1973 में हुई शुरू में इसमें बहुत सफलता प्राप्त हुई क्यूंकि बागों की संख्या 1985 में 4002 और 1989 में 4334 हो गई थी परंतु 1993 में इसकी संख्या घटकर 3600 पहुँच गई भारत में 37761 किलोमीटर पर फैले हुए 27 बाग रिजर्व हैं बाग संरक्षन मात्र एक संकट ग्रस्त जाती को बचाने का प्रयास नहीं है अपितू इसका उद्देश्य बहुत बड़े आकार के जैव जाती को भी बचाना है उत्तरांचल में कॉर्बेट राष्ट्रे उद्द्यान, पश्चिम बंगाल में सुंदर्बन राष्ट्रे उद्द्यान, मध्यप्रदेश में बांधवगर राष्ट्रे उद्द्यान, राजस्थान में सरस्का वन्यजीव पशुविहार, असम में मानस बाग रिजर्व औ भारत में बाग संरक्षन पर्योजनाओं के उधारन हैं। भारत में वन्य जीव पशुविहार और राष्ट्रि उध्यानों के बारे में और जानकारी प्राप्त करें। और पक्षियों की मृत्यू के बारे में बताया गया है। क्या आप इन समस्याओं के निदान के कारण ग्याद कर सकते हैं। वन्य और वन्य जीव संसाधनों के प्रकार और वित्रण। यदि हम वन्य और वन्य जीव संसाधनों को संरक्षित करना चाहें, तो उनका प्रबंधन, नियंत्रण और विनियमन अपेक्षाकरित कठिन है। भारत में अधिकतर वन्य और वन्य जीवन या तो प्रत्यक्ष रूप से सरकार के अधिकार क्षेत्र में हैं, यह वन्य विभाग अथवा अन्य विभागों के जरिये सरकार के प्रबंधन में हैं। देश में आधे से अधिक वन्य क्षेत्र अरक्षित्र गोशित किये गए हैं। जहां तक वन और वन निप्राणियों के सनरक्षन की बात है, आरक्षित वनों को सरवाधिक मुल्यवान माना जाता है ख रक्षित वन वन विभाग के अनुसार देश के कुल वनक्षेतर का एक तिहाई हिस्सा रक्षित है इन वनों को और अधिक नश्ट होने से बचाने के लिए इनकी सुरक्षा की जाती है अन्य सभी प्रकार के वन और बंजर भूमी जो सरकार, व्यक्तियों और समुदायों के स्वामित्व में होते हैं अवर्गी कृत वन कहे जाते हैं आरक्षित और रक्षित वन ऐसे स्थाई वन शेत्र हैं जिनका रख रखाव इमारती लकडी, अन्य वन पदार्थों और उनके बचाव के लिए किया जाता है मध्य प्रदेश में स्थाई वनों के अंतरगत सरवाधी क्षेत्र है जोकी प्रदेश के कुल वन क्षेत्र का भी 75 प्रतिशत है इसके अतिरेक्त जम्मू और कश्मीर, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड, केरल, तमिल्लाडू, पश्चिम बंगाल और महराष्ट्र में भी कुल वनों में एक बड़ा अनुपात आरक्षित वनों का है जबकि बिहार, हर्याना, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उरीसा और राजस्थान में कुल वनों में रक्षित वनों का एक बड़ा अनुपात है पूर्वोत्तर के सभी राज्यों में और गुजरात में अधिकतर वनक्षेत्र अवर्गी कृत वन हैं तथा स्थानिय समुदायों के प्रबंधन में है प्रिश्च संख्या 23 समुदाय और वन सनरक्षन वन सनरक्षन की नीतियां हमारे देश में कोई नई बात नहीं है हम आमतोर पर इस बात से अंजान है कि वन हमारे देश में कुछ मानव प्रजातियों के आवास भी है भारत के कुछ शेत्रों में तो स्थानिय समुदाय सरकारी अधिकारियों के साथ मिलकर अपने आवास थलों के संरक्षन में जुटे हैं क्यूंकि इसी से ही दीर्ग काल में उनकी आवश्यक्ताओं की पूर्ती हो सकती है सरिस्का बाग रिजव में राजिस्थान के गाउं के लोग वन्य जीव संरक्षन अधिनियम के तहट वहां से खनन कारे बंद करवाने के लिए संघर्श रत हैं कई क्षेत्रों में तो लोग स्वयम वन्य जीव आवासों की रक्षा कर रहे हैं और सरकार की ओर से हस्तक्षे भी स्वीकार नहीं कर रहे हैं राजिस्थान के अलवर जिले में पांच गाउं के लोगों ने तो बारा सो हेक्टियर वन भूमी भैरोदेव डाकव सेंचुरी घोशित कर दी जिसके अपने ही नियम कानून है जो शिकार वर्जित करते हैं तथा बाहरी लोगों की घुसपैट से यहां के वन्य जीवन को प्रकृति के हर रूप की रक्षा करना है इनी विश्वासों ने विभिन वनों को मूल एवं कौमार्य रूप में बचा कर रखा है जिन्हें पवित्र पेड़ों के जुर्मुट देवी देवताओं के वन कहते हैं वनों के इन भागों में या तो वनों के ऐसे बड़े करने देते। कुछ समाज, कुछ विशेश पेड़ों की पूझा करते है और आदिकाल से उनका सनुरक्षन करते आ रहे हैं। छोटा नागपुर क्षेत्र में मुंडा और संथाल जनजातियां महुआ और कदम के पेड़ों की पूजा करते हैं उडिसा और बिहार की जनजातियां शादी के दौरान इमली और आम के पेड़ की पूजा करती हैं हम मेंसे बहुत से व्यक्ती पीपल और वट व्रिक्ष को पवित्र मानते हैं भारतीय समाज में अनेको संस्कृतियां हैं और प्रतेक संस्कृती में प्रकृती और इसकी कृतियों को संरक्षित करने के अपने पारमपरिक तरीके हैं आम तोर पर जर्नों, पहाडी चोटियों, पेडों और पश्वों को पवित्र मान कर उनका संरक्षन किया जाता है आप अनेक मंदिरों के आसपास बंदर और लंगूर पाएंगे उपासक उन्हें खिलाते पिलाते हैं और मंदिर के भक्तों में गिनते हैं राजस्थान में बिश्णोई गाओं के आसपास आप काले हिरन, चिंकारा, नीलगाए और मोरों के जुंड देख सकते हैं जो वहाँ के समुदाय का अभिन हिस्सा है और कोई उनको नुकसान नहीं पहुंचाता क्रिया कलाप आप अपने आसपास के किसी ऐसे रिती रिवाज के बारे में एक लेख लिखें जो पर्यावरन बचाओ और सन्रक्षन में मदद करते हैं हिमालय में प्रसिद्ध चिपकों आंदोलन कई क्षेत्रों में वनकटाई रोकने में ही काम्याब नहीं रहा अपितू ये भी दिखाया कि स्थानिय पौधों की जातियों को प्रयोग करके सामुदाईक वनीकरन अभ्यान को सफल बनाया जा सकता है पारंपरिक संरक्षन तरीकों को पुनरजीवित अत्वापारिस्थितिकी क्रिशी के नए तरीकों का विकास अब व्यापक हो गया है टिहरी में किसानों का बीज बचाओ आंदोलन और नव दानाय ने दिखा दिया है कि रासाइनिक उर्वरकों के प्रयोग के बिना भी विविद फसल उत्पादन द्वारा आर्थिक रूप से व्यवहार्य क्रिशी उत्पादन संभव है भारत में संयुक्त वन प्रबंधन कारिक्रम क्षरित वनों के प्रबंध और पुनर निर्मान में स्थानिय समुदाई की भूमिका के महत्व को उजागर करते हैं आपचारिक रूप में इन कारेक्रमों की शुरुवात 1988 में हुई जब उडीसा राज्य ने संयुक्त वन प्रबंधन का पहला प्रस्ताव पास किया वन विभाग के अंतरगत संयुक्त वन प्रबंधन क्षरित वनों के बचाव के लिए कारे करता है और इसमें गाउं के स्तर पर संस्थाएं बनाई जाती हैं जिसमें ग्रामिन और वन विभाग के अधिकारी संयुक्त रूप में कारे करते हैं इसके बदले ये समुदाय मध्यस्तरिय लाब जैसे गैर इमारती अवन उत्पादों के हकदारी होते हैं तथा सफल संरक्षन से प्राप्त इमारती लकडी लाब में भी भागीदार होते हैं भारत में पर्यावरन के विनाश और पुर्न निर्मान की क्रियाशीलताओं से सीख मिलती है कि स्थानिय समुदायों को हर जगे प्राकर्तिक संसाधन प्रबंधन में शामिल करना चाहिए परन्तु स्थानिय समुदायों को फैसले लेने की प्रक्रिया में मुख्य भूमिका में आने में अभी देर है अता वे ही विकास क्रियाएं मानने होनी चाहिए जो जन्मानस पर केंद्रित हों, पर्यावरन हितैशी हो और आर्थिक रूप से प्रतिफलित हों पेड एक विशेश असीमित दयालू और उदारपूर्ण जीवधारी हैं, जो अपने सतत पोशन के लिए कोई मांग नहीं करता और दानशीलता पूर्वक अपने जीवन की क्रियाओं को भेट करता है ये सभी की रक्षा करता है और स्वयम पर कुलहाडी चलाने वाले विनाशक को भी छाया प्रदान करता है गौतम बुद्ध 487 इसापूर प्रिष्ट संख्या 24 अभ्यास प्रश्न एक, बहु वैकल्पिक प्रश्न एक, इन में से कौन सी टिप्पनी प्राकर्तिक वनस्पती जाद और प्रानी जाद के हास का सही कारण नहीं है क क्रिशी प्रसार ख व्रहत्य स्तरिय विकास परियोजनाए ग पशुचारण और इंधन लकडी एकत्रित करना और घ तीव्र ओद्योगी करन और शहरी करन दो इन में से कौन सा सनरक्षन तरीका समुदायों की सीधी भागीदारी नहीं करता क सयुक्त वन प्रबंधन ख चिपको आंदोलन ग बीज बचाओ आंदोलन ग वन्य जीव पशुविहार का परिसीमन प्रश्न दो आगे पड़े जाने वाले प्राणियों या पौधों को उनके अस्तित वर्ग से मेल करें यहां दो कॉलम दिये गए हैं जिसमें पहले में जानवर या पौधे दिये गए हैं और दूसरे में अस्तित वर्ग है जानवर या पौधे काला हिरन एशियाई हाथी अंडमान जंगली सुवर हिमालयन भूरा भालू गुलाबी सिर्वाली बतख अस्तित्व वर्ग लुप्ट दुरलब संकट ग्रस्त सुभेद्य स्थानिक प्रश्न तीन आगे पढ़े जाने वाले वनों का मेल करे यहाँ दो कॉलम दिये गए हैं जिसमें पहले में वनों का नाम और दूसरे में उनका वर्णन दिया गया है एक आरक्षित वन दो रक्षित वन और तीन अवर्गी कृत वन दूसरे कॉलम में पहला सरकार, व्यक्तियों के निजी और समुदाय के अधीन अधिक मूल्यवान वन तीसरा, वन भूमी जो और अधिक शरन से बचाई जाती है प्रिश्न संख्या चार आगे पढ़े जाने वाले प्रशनों के उत्तर लगभग तीस शब्दों में दीजिए एक जैव विवित्ता क्या है ये मानव जीवन के लिए क्यूं महत्वपूर्ण है दो, विस्तार पूर्वग बताएं कि मानव क्रियाएं किस प्रकार प्राकर्तिक वनस्पती जात और प्रानी जात के हास के कारक है प्रिश्न संख्या पाँच आगे पढ़े जाने वाले प्रशनों के उत्तर लगभग 120 शब्दों में दीजिए एक भारत में विभिन समुदायों ने किस प्रकार वनों और वन्य जीव संरक्षन और रक्षन में योगदान किया है विस्तार पूर्वक विवेचना करें दो वन और वन्य जीव संरक्षन में सहयोगी रीती रिवाजों पर एक निबंध लिखिए अभी आप सुन रहे थे अध्याय दो वन एवं वन्य जीव संसाधन प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत